हेलो गाईज नमस्कार हम आप लोग के स्केर्ट में स्वागत करते हैं दोस्ता आज हम बात करें कि हैंसम होने के कुछ टीप्स अगर आप इस टीप्स का अपनातने हैं तो आप पर बहुत लड़किया आकर्सित होगी लड़कों के हैंसम बनाएंगे ये संदार टीप्स आप शुत्रे रहते हैं आज हम आपको उन छोटी छोटी चीजों के बारे में बताएंगे जिन्हें आप इग्नोर करते हैं उसका सीधा असर आपकी पर पड़ेगा आए जानते हैं उन टीप्स के बारे में जो हर लड़कों को फ्लो करना चाहिए हैर कट आप कैसे किसी लड लड़कों को खास ख्याल रखना चाहिए वे हैं उनका हैर एस्टाइल कुछ लड़के फणी हैर एस्टाइल ले लेते हैं किसी भी लड़की को यह पसंद नहीं होता है अपने हैर एस्टाइल को सीम्पल और आकार्शा रखे इसके अलावां टाइम टू टाइम हैर हैर कट लेते रहना चाहिए तीस से 45 दिन से ज्यादा की देरी ना करने चाहिए टिप्स नमर टू शॉर्ट का एस्क्लीव्स बहुत सारे लोगों को लगता है कि अगर वह अपने शॉर्ट की एस्क्लीव्स को डबल कर लेंगे तो यह अच्छा नहीं लगता है लेकिन ऐसा नहीं है शॉर्ट के एस्क्लीव्स को डबल करना लड़कों की पर्सनलाइटी को अकर्शक मनाता है टिप्स नमर ठॉर्ड साप जूत्ते के पहने आपको याद होगा कि एस्कुल में जब भी आपको सूज साप नहीं होते थे तो टीचर आपको गुसा करते थे पर तब आपको सैद इस बात का अंदाजन नहीं होगा कि यह चीज आपको भविश्य में भी काम आएगी बता दे साफ जुत्ते पहनना भी फैसन एक एसिक्ट के फायदे में दायरे में आता है गंदे सूज सामने वाले पर आपका गलत इंप्रेशन छोड़ते हैं और लड़कियों को भी साफ स दूज पहने वाले लड़के पसंद आते हैं टिप्स नमर फोर्थ कलर का भी आपकी पर्सनलाइटी पर सिधा असर पड़ता है आप चाहे जितना अच्छे और महेंगे कपड़े पहन लें लेकिन उनका कलर आपको अपने अनुसार नहीं लिया तो यह आपको पूरे लुक क बिगाड़ देता है हमेशा ऐसे रंगों का चैन करें जो आपको उपर फबते हो अगर आप कभी बलेक कलर की सरॉट पहनते हैं तो आपको यह ध्यान होना चाहिए कि आपकी बटम लाइट क्रकी होनी चाहिए टिप्स नमर फाइफ दाड़ी अगर चेहरे पर भरी होई दाड़ी है तो क्लीन शेव रखे ऐसे लोग डाड़ी के साथ एकस्पिरिमेंट भी ना करें टिप्स नमर सेवन डियो मौसम की हिसाब से अपना डियो चुने ऐसी फैंगरेंस चुने जो बहुत तिरवो ना हो तिरवो फैंगरेंस से आपको आज पास के लोग अच्छा मौ किमियो में अंडर अमर्स को साप करके आप एक तरफ कई बीमारियों को होने से रोक सकते हैं तो वहीं बालों से आने वाली बदवू से भी निजात पास सकते हैं टिप्स नमर नाइंथ अस्तान करें दिन में दो बार नहीं नहा सकते हैं तो कम से कम चेहरे की सपाई और हाथ पर नीमित रुप से साप करते रहें, ऐसा करने से आप खुद को ताजा महसुस करेंगे, साथ ही साप सुत्रे भी बने रहेंगे, हमेशा अपने साथ डियो ड्रेट रखे, डियो ड्रेट का इस्तेमार समय समय पर करते रहे, सरीष दुर्गंद नहीं आएगी, अगर मेरा अधर और आकर्सित हो जाएगा और आप पर डड़किया जट से अट्रेक होने लगेगी, दोस्तों अगर में वीडियो अच्छा लगते हैं तो मेरे चैनल सस्क्राइबर करेंगे,